Welcome friends, आज हम सीखेंगे ट्रेडिशनल इंडियन गेम जो पांच पत्थरों से खेली जाती है। कुछ इसे गिट्टे, कुछ जगह पचेता और और भी कई नामों से जानी जाती है। अब हम इसके क्या स्टेप होते हैं वह सीखेंगे। स्टेप वन स्टेप वन में हमने पांचों गिट्टों को घेरना है, फिर एक गिट्टा उठा लेना है और एक गिट्टे के सहारे वन बाय वन यानी कि एक एक करके हमने चारों गिट्टे उठा लेने हैं। स्टेप टू, अब फिर हमने एक गिट्टा उठा लेना है और टू टू यानी कि दो दो गिट्टे उठा लेने हैं। स्टेप थ्री, इसमें हमने फिर एक गिट्टा उठा लेना है और तीन और एक या फिर एक या तीन कैसे भी हम उठा सकते हैं। स्टेप फोर, अब इसमें फिर एक गिट्टा उठा लेना है और चार के चार गिट्टे उठाने हैं। अब नेक्स्ट स्टेप फाइव, इसमें हमने क्या करना है, हाथ में बैलेंस बनाकर गिट्टों को अपने उल्टी साइड हाथ पर ले लेना है जितने भी आते हैं और उसको पलटकर कैच करना है। नेक्स्ट स्टेप सिक्स, इसमें भी हमने सेम यही करना है, लेकिन इसमें हमारा पलटने का स्टाइल सिंपल रहेगा। नेक्स्ट स्टेप सेवन, जिसको हम कुत्ता बोलते हैं या फिर डॉग, हमने हाथ से बनाना है और गिट्टों को उसी तरह से फैलाना है। एक गिट्टे को उठाना है और एक गिट्टे के सहारे एक एक करके चारों गिट्टे बाहर निकालने हैं। हमने इसमें अपना बैलेंस बना के रखना है, नहीं तो गिट्टा हमारे हाथ से छुट सकता है। नेक्स्ट नंबर एट स्टेप कोठी। इसके हमारे कोठी के ही चार स्टेप होते हैं। तो पहला स्टेप जिसमें हम एक एक करके कोठी के अंदर लेकर जाएंगे। दूसरा स्टेप जिसमें हम दो दो करके कोठी के अंदर लेकर जाएंगे। तीसरा स्टेप जिसमें तीन और एक या फिर एक और तीन करके कोठी में लेकर जाएंगे। नेक्स्ट स्टेप जिसमें हम चार के चार अंदर लेकर जाएंगे।
तो फ्रेंड्स, अब हम देखते हैं कि इस गेम में आउट कैसे होते हैं। तो हम उसी तरह से स्टेप चल के दिखाते हैं आपको। स्टेप वन टू फोर में कैसे आउट होते हैं। देखिए, ये हमारा तरीका वही। ओ, हमारे से एक पत्थर छूट गया, यानी कि एक स्टोन हमारे से छूट गया। इसी तरह वन टू फोर में हमारा यही प्रोसीजर रहेगा। Step five and step six. ओह, ये देखिए, अब हमारे इस पे एक ही रह गया और हमने इसको कैच करना है और हम इसको कैच भी नहीं कर पाए तो हम आउट। अब इसमें हमने ये नहीं देखना कि हमारा एक रहा या चार रहा या पाँच के पाँच रहे, कोई भी एक भी रह सकता है, लेकिन वो हमें कैच होना चाहिए और यदि वो भी कैच नहीं हुआ तो हम आउट हो जाते हैं। दूसरा, हमारे हाथ के ऊपर एक भी नहीं आया तब भी हम आउट। नेक्स्ट स्टेप सेवन, ये देखिए सेम वही, ये हमारे हाथ से छूट गया और हम आउट। इसके अलावा मान लो हम खेल रहे हैं और एक बार में मान लो ये अंदर नहीं गया कोई भी, मान लो ये यहीं रह गया, तो इसमें हम आउट नहीं होंगे, हम इसको बाहर ले जाने की कोशिश करेंगे। अब हम आउट यदि छूट गया। नंबर एट भी हमारा वही तरीका रहेगा कि हमारे हाथ से यदि ये स्टोन छूट जाता है तो हम आउट हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, जो भी खिलाड़ी इसमें अपने पूरे आठ के आठ स्टेप पूरे कर लेता है तो उसको दोबारा से गेम खेलने का मौका मिलता है। नेक्स्ट खिलाड़ी का नंबर तब तक नहीं आता जब तक वो आउट ना हो जाए, तो वो कितनी भी गेम खेल सकता है। तो फ्रेंड्स, इस तरह से हमने आपको गेम के रूल समझाए। तो इस गेम को खेलने के क्या फ़ायदे हैं? इससे हमारे हैंड्स और आइज़ का कोऑर्डिनेशन स्ट्रॉन्ग होता है, फिंगर्स की मसल्स मूवमेंट फाइन हो जाती हैं। इसको आप घर के अंदर और घर के बाहर भी खेल सकते हैं। इस गेम के कुछ और वेरिएंट भी हैं। हम चार गिट्टों और एक गेंद के साथ भी खेल सकते हैं, सिर्फ चार गिट्टों के साथ भी खेल सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हम जल्दी ही आपके लिए इनकी भी वीडियो बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर ज़रूर करें। Thank you friends.